तो वेलकम बैक दोस्तों, एक बार फिर से मैं आ गया हूँ नई वीडियो लेकर के, जिसमें कि मैं आपको एक पिछली वीडियो में जो मैंने आपको बताया था कि जो मारुति का 1.2 लीटर का इंजन है वो किस तरीके से चलता है, क्या उसका रिस्पॉन्स है, कितनी उसकी लाइफ है, क्या-क्या पार्ट्स उसमें कहाँ-कहाँ पर लगे हुए थे। तो काफ़ी ज़्यादा मेरे पास जो रिक्वेस्ट आ रही थी वो ये आ रही थी कि honda के 1.2 लीटर के इंजन की भी आप रिव्यू दीजिए कि उसमें CNG लगाने के बाद की क्या लाइफ होती है, उसकी पेट्रोल इंजन की जो लाइफ है किस तरीके से होती, कितनी लंबी, कितना किलोमीटर तक चल जाता है और कहाँ पर क्या-क्या पार्ट्स उसमें लगे हुए होते हैं। तो दोस्तों इसी की रिक्वेस्ट के चलते मैं आप ये honda के इंजन की जो रिव्यू है उसको लेकर के आ गया हूँ और मैं आपको बताता हूँ कि CNG पर कितनी लाइफ है, कौन सी CNG किट इसमें कंपैटिबल होती है, ये जितनी भी कार्स में इंजन लगता है उसका कंप्लीट रिव्यू आपको मिलेगा इस वीडियो में आज। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं और स्टार्ट करने से पहले कहना चाहूँगा कि चैनल को अगर सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज़ कर लीजिएगा, इसी के साथ साथ बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल मत भूलना और अगर वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि honda का i vtech engine है। तो सबसे पहले जब हम बोनट खोलते हैं तो सबसे पहले नज़र इसी पे जाती है कि i vtech क्या है। तो i vtech का मतलब है, ये honda का कहना है ये इंटेलिजेंट इंटेलिजेंट वेरिएबल टेक्नोलॉजी है, यानी कि VVT जिस तरीके से कहा जाता है मारुति में, वेरिएबल वाल्व टाइमिंग वही है, इन्होंने लिखा है इसको इंटेलिजेंट वेरिएबल टेक्नोलॉजी। तो इसके साथ ये VVT इनेबल्ड इंजन है, इसके साथ साथ ये SOHC इंजन है, यानी कि सिंगल ओवरहेड कैमशाफ्ट इंजन है ये, जिसमें कि एक ही कैमशाफ्ट है। जैसे कि डुअल VVT जो मारुति के इंजन आ रहे हैं उसमें डबल कैमशाफ्ट होती है और वो एग्जॉस्ट पे काम करती है और इनटेक पे काम करती है। इसमें सिंगल कैमशाफ्ट है और यही इंजन अमेज के साथ आज भी दिए जा रहे हैं। जो नई अमेज आ रही है उसमें भी सिंगल ओवरहेड कैमशाफ्ट होती है। तो ऐसा नहीं है कि इसमें सिंगल ओवरहेड कैमशाफ्ट है तो ये VVT बहुत अच्छा नहीं है, इसका काफ़ी अच्छा VVT है। और ये मोस्टली आपको दो वेरिएंट में देखने को मिलती है। सबसे पहला वेरिएंट जो कि है मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ, और जो दूसरा वेरिएंट है वो इसका CVT के साथ आता है। honda अपनी गाड़ियों को CVT नाम देती है, यानी कि जितनी भी उसकी जो ऑटोमेटिक कार्स है उसको CVT कहती है, यानी कि कंटिन्यूअस वेरिएबल ट्रांसमिशन, तो उसको CVT देते हैं। और बाकी जो दूसरी कार्स हैं सबके ब्रांड के अलग-अलग इसको नाम दिया हुआ है अपने अपने जो ऑटोमेटिक गियर बॉक्स है उसको। तो ये है। और इसके साथ साथ मैं आपको बता दूं कि ये इसका इंजन माउंटिंग हुआ हुआ है यहाँ पर, ये ग्राउंड का वायर है। ये ग्राउंड का वायर लगाना भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर गाड़ी का इंजन बहुत ज़्यादा नॉइस कर रहा है, गाड़ी थोड़ा सा जर्क आ रहा है और मिस फायर कर रही है गाड़ी, तो ये ग्राउंड का कनेक्शन पे भी अगर कभी-कभी कार्बन आ जाता है तो उसकी वजह से भी ये इश्यूज देखने को मिलते हैं। तो ये अपना एसी का जो लो प्रेशर का पाइप है ये जा रहा है, और इसी के साथ साथ ये ABS है, यानी कि एंटी लॉक ब्रेकिंग सिस्टम। ये काम कैसे करता है, ये आपने देखा होगा जब पुरानी जो कार्स आती थी, जब आपने ब्रेक लगाते थे तो गाड़ी का जो व्हील है वो बिल्कुल जाम हो जाता था। तो ये ABS की वजह से अब ऐसा नहीं होगा।
एबीएस में क्या होता है कि वो धीरे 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 इस तरीके से जो पैड्स होते हैं, डिस्क पैड इस तरीके से पकड़ते हैं तो गाड़ी एकदम जाम होने के बजाय धीरे धीरे रुकती है इसका। इसी के साथ साथ ये इसका ऑक्सीजन सेंसर है जो कि कैटालिटिक कन्वर्टर के ऊपर लगा हुआ है, जिसको हम एग्जॉस्ट मैनिफोल्ड भी कहते हैं। ये सबसे ज़्यादा महंगा होता है जो कैटालिटिक कन्वर्टर है, और सबसे ज़्यादा बड़ा जो एग्जॉस्ट का जो कन्वर्टर होता है, कैटालिटिक कन्वर्टर, वो सबसे बड़ा जो होता है वो इको का होता है और सबसे महंगा भी होता है। ये आपका मास एयर फ्लो सेंसर है जो कि चार वायर का होता है, यहाँ पर प्लेस किया गया है इसको। और इसी के साथ साथ मैं आपको बता दूं कि काफ़ी अच्छा ये इंजन है, काफ़ी रिलायबल इंजन है। इसका जो रिफाइनमेंट लेवल है बहुत ज़बरदस्त है और ये चार सिलेंडर इंजन है, यानी कि फोर सिलेंडर्स इंजन है इसमें। और अगर मैं इसकी बात करूं तो इसके जो स्पार्क प्लग्स है आपको सामने से नहीं दिखेंगे, पीछे को दिया हुआ है। स्पार्क प्लग सारे पीछे की साइड आपको देखने को मिलेंगे इसके। यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ। और ये जो इसका है, ये गोल सा ये अल्टरनेटर है जो कि करंट प्रोड्यूस करता है। इसी के साथ साथ मैं आपको दिखा दूं, ये इसका ऑयल फिल्टर है, ब्लैक कलर का जो दिख रहा होगा आपको। यहाँ से इसका नॉर्मली आप ऑयल चेक कर सकते हैं, ऑयल की क्वालिटी कैसी है, काला है या साफ़ है, वो चीज़ें आप चेक कर सकते हैं। और इसमें यहाँ पर आता है ये एयर फिल्टर। जी हाँ, एयर फिल्टर भी बहुत आसान है आपको निकालना, सिर्फ इसका ये कैप आपको रिमूव करना होता है यहाँ से। ये कैप चार इसमें पॉइंट्स होते हैं, ये चारों पॉइंट्स खुल जाते हैं, ये दो पॉइंट और ये दो पॉइंट। ये दो पॉइंट निकलने के बाद एयर फिल्टर इस तरीके से बाहर आ जाता है। आप चाहें तो खुद भी इसको रिप्लेस कर सकते हैं। और नॉर्मली ये बैटरी साइड है। एयर फिल्टर का जो कंपार्टमेंट है पूरा का पूरा अलग कर दिया है honda ने, साइड में दिया हुआ है। और जो मारुति का एयर फिल्टर मैंने आपको दिखाया था वो इस तरीके से यहाँ पर प्लेस्ड है, तो वो भी बहुत ईजी है निकालना, उसमें भी कोई टफ नहीं है। तो चलिए बात करते हैं आगे। तो दोस्तों मैं बता दूं कि ये जो पेट्रोल इंजन है, इसकी जो लाइफ होती है, इसकी लाइफ दो लाख किलोमीटर से लेके साढ़े चार लाख किलोमीटर तक भी होती है पेट्रोल पे। तो वहीं अगर मैं CNG पर बात करूं इसकी लाइफ, तो अगर आप टाइम टू टाइम सर्विस कराते हैं, ऑयल फिल्टर, एयर फिल्टर और के इसके स्पार्क प्लग्स, ये सभी चीज़ें टाइम टू टाइम जो चीज़ें ख़राब होती हैं टाइम से उसको बदलवा लेते हैं, तो इस पर बहुत अच्छा रिस्पॉन्स है CNG किट का भी। जो बी एस सिक्स के जो इंजन हैं दोस्तों, वो भी यही इंजन आए हुए हैं बी एस सिक्स में भी। तो उसमें आप जो अभी अप्रूव्ड जो किट है वो मीज़ो की किट है। मीज़ो एक इंडियन ब्रांड है, वही आरसी में एंडोर्समेंट होकर के आपको मिलेगी। यानी कि जो अभी अमेज आ रही है, जो भी 1.2 लीटर के साथ honda के इंजन आ रहे हैं, उसमें मीज़ो प्रीमियम की जो किट है वो अप्रूव्ड है, तो आप लगवा सकते हैं। और अगर हम बात करें बी एस फोर में, तो बी एस फोर में इसमें आप लोवेटो भी लगवा सकते हैं, मीज़ो भी लगवा सकते हैं, मोटोजेन भी लगवा सकते हैं। काफ़ी रिफाइंड इंजन है।
ये समझ लीजिए कि जो मारुति का 1.2 लीटर इंजन है, उसी के मुकाबले में ये भी काफ़ी अच्छा रिफाइंड इंजन है। इसमें आप कोई सी भी CNG किट लगाओगे, इवन honda की किसी भी कार्स में CNG installation में कभी प्रॉब्लम नहीं आती है। honda city में आप CNG लगवा लो, बहुत अच्छा रिस्पॉन्स है, 180 के लगभग या 200 किलोमीटर चल जाती है एक बार फुल टैंक कराने पे। और इसी के साथ साथ अमेज में आप लगवा लो तो इसका भी बहुत अच्छा रिस्पॉन्स है, बहुत लॉन्ग लास्टिंग है। अब बात आती है कि CNG पर कितनी लाइफ है इस इंजन की, क्या चल पाएगा, क्या ज़्यादा दिक्कतें तो नहीं आती, जल्दी जल्दी हमें स्पार्क प्लग तो चेंज नहीं कराने पड़ेंगे। सभी चीज़ों के जवाब मैं आपको दे देता हूँ कि इसमें अगर आप CNG लगवाते हैं तो अच्छा खासा रिस्पॉन्स आपको मिलेगा, यानी कि जो लाइफ होगी इंजन की दो से ढाई लाख किलोमीटर आराम से चला सकते हो आप इसमें। बट हाँ, आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है, गाड़ी को बहुत ज़्यादा थ्रॉटल नहीं दे करके चलाना, यानी कि जो एक ड्राइविंग एक्सपीरियंस होता है उसको अच्छे तरीके से आपको मेंटेन करके चलना है। ड्राइविंग एक्सपीरियंस से मेरा मतलब है बहुत ज़्यादा खींच के, बहुत ज़्यादा रफ नहीं चलानी है गाड़ी को, और इसमें आपको बार बार स्पार्क प्लग्स चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। एक टाइम इंटरवल होता है, जो मैंने पिछली वीडियोस में भी आपको बताया है कि टाइम इंटरवल क्या होता है कि जब आपकी गाड़ी में जर्क आने लगे, गाड़ी में माइलेज कम हो जाए, और इसी के साथ साथ स्पार्क प्लग जब आप खुलवा रहे हैं तो उसकी जो टिप होती है आगे, जो इलेक्ट्रोड होती है, वो भी ब्लैक कलर की अगर आए, ब्लैक निकल करके आए जिसपे कार्बन आ रहा हो, तब आपको स्पार्क प्लग चेंज कराने की इसमें ज़रूरत है। बाकी दस हज़ार किलोमीटर पे सर्विस होती है, उसमें ऑयल चेंज होता है, ऑयल फिल्टर चेंज होता है, एसी फिल्टर चेंज होता है, एयर फिल्टर चेंज होता है, और स्पार्क प्लग्स देख लिए जाते हैं कि कोई दिक्कत तो नहीं है। इसी के साथ साथ इंजेक्टर क्लीनिंग आपको हर सर्विस पे कराने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जब आप CNG लगवा लेंगे तो जो पेट्रोल के इंजेक्टर्स होंगे वो कम यूज़ होंगे, तो ऐसे में क्या है कि आपको बहुत ज़्यादा उसको क्लीन कराने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, अल्टरनेट सर्विस पे आप इसको क्लीन करवा सकते हैं, जैसे एक दस हज़ार पे करा ली, उस पर नहीं कराया, फिर उससे अगली पे करा ली। इसी के साथ साथ ये ब्रेक ऑयल है, ये यहाँ से टॉपअप होता है। अगर इसमें कुछ कमी लगती है, जो मैकेनिक है वो ऑटोमेटिक इसको टॉपअप कर देंगे जब सर्विस के टाइम पे। और ये आपका जो वाइपर वाटर है वो यहाँ से डलता है। मैं हमेशा कहता हूँ कि इसमें अगर आप शैम्पू डाल रहे हैं तो पहले उसको मग में घोल लें, उसके बाद इसमें डालें। और आगे चलते हैं तो ये आप देख सकते हैं ये कूलेंट का बॉटल है जिसमें कि मिनी और मैक्स लिखा हुआ है, और बहुत गाड़ी में लो और हाई लिखा हुआ रहता है। तो जब भी मिनी पे जाए, जब भी कम हो जाए ये, तो इसको आप टॉप अप ना करा करके इसको सारा ड्रेन करा लें, और ड्रेन कराने के बाद नया इसमें कूलेंट डालें, क्योंकि इसकी स्ट्रेंथ धीरे धीरे कम हो जाती है। ये हाई प्रेशर का पाइप है, ये आप देख सकते हैं, ये एसी का हाई प्रेशर है और ये लो प्रेशर है यहाँ से। तो ये गैस रिफिलिंग के लिए इस्तेमाल किया जाता है यहाँ से, ये गैस रिफिल होती है यहाँ से। काफ़ी अच्छा इसका एयर कंडीशनर है, रिफाइनमेंट बहुत अच्छा है, वाइब्रेशन बहुत ज़्यादा नहीं है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इंजन की माउंटिंग की हुई है, और इधर में यहाँ पर माउंटिंग करी हुई है। CNG के ऊपर बहुत अच्छा रिस्पॉन्स है, चाहे आप इंडियन किट लगवाएं और चाहे आप इटालियन ब्रांड को प्रेफर करें। इटालियन ब्रांड में अगर आप बीआरसी लेते हैं, टोमेसिटो लेते हैं, लोवेटो लेते हैं, ये सारे ही ब्रांड बहुत अच्छा परफॉर्म करते हैं इसके ऊपर। इसमें आप इंडियन ब्रांड भी लगवाएंगे तो किसी तरह की कोई दिक्कत या कोई इशू आपको फेस करने को नहीं मिलेगा। तो दोस्तों ये कुछ पूरा का पूरा आपकी रिक्वेस्ट पर मैंने बनाया कि अलग-अलग इंजन के ऊपर अलग-अलग CNG की लाइफ कितनी होती है, कितना चलता है इंजन, किस तरीके से उसको ड्राइव करना है, ये सभी चीज़ें मैंने ऑलमोस्ट कवर करने की कोशिश करी है इस वीडियो में। आई होप कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो एक बार फिर से दोहराऊंगा कि वीडियो को लाइक करके, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस बिल्कुल कर लीजिएगा। दोस्तों ये वीडियो यहीं तक, जल्दी मिलेंगे अगले वीडियो में। आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।